हैलो फ्रेंब्स तो आज हम दर्शन करेंगे मुड़े शोर टैंपल के कहां गूमना है? कहां जाना है? कहां स्टे करना है? स्टेइंग कॉस्ट क्या होगा? इन सब की दیटेल आपको मिलेगी इस वीडियो में तो अगर हम बात करें इस टेंपल की ये टेंपल फेमस है यहां के वर्ल्स सेकंड लाजिस शिवा स्टैचू और हाइस प्रवेश द्वार के लिए यह टेंपल समुद्र के किनारे है इसलिए यहां पर आप वीच का भी आनत ले सकते हैं यहां पर आप ट्रें बस और फ्लाइट से आ सकते हैं मूडेश्ट वर इल्वे शेशन यहां का नीरेस्ट इल्वे शेशन है जो की टेंपल से सिर्फ 3 खिलो मिटर की दूरी पर है नीरेस्ट एयर्पोर्ट है मैंगलोर इंट्रनेशनल एयरपोर्ट जोकी 126 किलो मिटर दूर ह कहा जाता है कि रावन को जब च्यूजी से आत्मलिंगा प्राप्त हुआ तो वहां उसे लंगा ले जा रहा था देवतागणों की निविदन पे भगवांशी गणे इसने बैजनात धाम में ही उस आत्मलिंग की स्थापना कर दी रावन बलपूर्वक उस पे प्रहार करने यहां पर बीच में आप हॉस राडिंग कर सकते हैं स्कूबा डाइविंग के लिए जा सकते हैं इसका पर परसन कॉस्ट 2000 से लेकि 3000 तक हो सकता है स्कूबा डाइविंग के लिए आपको नित्रानी आइलेंड ले जाया जाएगा और इसके ब्यूटिफुल व्यूज आपको वीडियो के लास में देखने को मिल जाएगा यहां पर आने पर यहां पर आने पर मस्ट विजिटिंग प्लेसे से ओम बीच कुडले बीच याना केफ्स विभूती फॉल्स इसके अलावा मैंग्रू बोड़ वोग मिर्जन फोर्ट भी आप खूम सकते हैं ओम बीच इस क्ली 1000 से लेके 7000 की कोस्ट में अच्छे अच्छे लॉजस और रिजॉर्ट मिल जाएंगे मुडेस्वर और गो करना ट्रिप प्लान कर रहें अगरा तो आपको 3-4 दिन का ट्रिप प्लान करना चाहिए फर्स्ट डे आप गो करना मुडेस्वर इसके लावा मैंगरू बोड़ वॉप और कुडले संसेट देख सकते हैं सेकेंड डे आप याना केव और विभूती फॉल्स के लिए प्लान कर लीजे थर्ड डे आपको स्कूबर डाइविंग के लिए चले जाना चाहिए इसके लिए पूरा दिन लग जाएगा यहाँ पर आने के लिए बेस्ट टाइम है अक्टूबर से लेकि फैबरिवरी के बीच में आज की वीडियो में बस इतना ही अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक दे वीडियो अगर इस तरीके की जादा से जादा ट्रिप इंफर्मेशन छोटे से वीडियो में चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल जै महाकार थैंक यू